Hey guys, welcome back to our channel Learn With Payal. तो गाइस आज की वीडियो में हम देखेंगे अगर आपके पास टाइम कम है और आपने अभी तक प्रिपरेशन अच्छे से नहीं करी है तो आप क्या-क्या चीज़ें किस तरीके से कवर करो कि आपका सब कुछ कवर हो जाए। तो गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, हमारे चैनल पर सारे कंटेंट अवेलेबल है, Economic Law का भी और लॉ के भी इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है हमारी कैटेगरी ए के वो भी सारे कवर हैं और, अ, आई थिंक Audit के भी मैंने एक दो चैप्टर्स डाले हैं, तो अगर आपने वो नहीं किया है तो आप कर सकते हो वहाँ से। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपको स्टडी मटेरियल आपके पास होना चाहिए। अब बात आती है स्टडी मटेरियल आप आईसीआई का यूज़ कर रहे हो या फिर किसी टीचर का। देखो अगर आपने स्टडी स्टार्ट कर दी है टीचर के बुक में से तो फिर अब आप उसी को रेफर कीजिए, अगर नहीं की है तो उस केस में मैं आपको बोलूँगी आप आईसीआई का मटेरियल यूज़ कीजिए, क्योंकि जब बात आती है ना थ्योरी सब्जेक्ट की तो हमेशा याद रखना उस केस में आप आईसीआई का मटेरियल ही प्रेफर किया कीजिए। अब बात कर लेते हैं आईसीआई के मटेरियल में से आपको स्टडी किस तरीके से करनी है। गाइस देखो जो हाईलाइटेड मैंने आपको कराया है ना वीडियोस के अंदर, आपको नोट्स वैसे एकदम हाईलाइटेड रखने हैं, ठीक है। अगर आपके पास पीडीएफ नहीं है तो आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएंगी और सारे वीडियोस के लिंक भी आपको वहां पर मिल जाएंगे। आपको सारे नोट्स अपने हाईलाइटेड रखने हैं, ठीक है, क्योंकि आपको जब एग्जाम में टाइम देखो बेशक से आपको चार घंटे मिलते हैं, लेकिन वो भी आपको ना अगर आपके नोट्स हाईलाइट नहीं रहेंगे तो आपको वहाँ फाइंड करने में प्रॉब्लम्स आएगी, ठीक है। तो आप अपने नोट्स हाईलाइट रखिए। और स्टडी मटेरियल में मैं आपको बता देती हूँ कि हमें किस तरीके से चैप्टर वाइज पढ़ना है। देखो सबसे पहले आप कंप्लीट कर लेना अपना रेरा चैप्टर। रेरा चैप्टर के अंदर गाइस मैं आपको बता दूं हमारे सेलेंट फीचर्स ऑफ रेरा दिए हुए हैं, जिसमें total approx sixty to seventy points है, जिसके अंदर हम आपको एग्जाम में कुछ ना कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। अब वो ज़रूर कवर कर लेना, ठीक है। लास्ट में मैं और आपको डिटेल में बताऊंगी कि आपको सारे चैप्टर्स में से किस किस में से कौन कौन से टॉपिक्स आपको पिक कर। मैं आपको जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊंगी ना, आई कैन अश्योर यू आपको वहाँ पे एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे वहाँ से क्वेश्चन, ठीक है। तो आप रेरा कंप्लीट कर लेना। फिर सेकंड नंबर पे आपको बेनामी कवर करना है। बेनामी एक्ट जो है वो अप्रॉक्स रेरा बेनामी ये सब एक एक घंटे के चैप्टर हैं, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो आप वीडियो हमारी एक घंटे की मिल जाएगी, लेकिन अप्रॉक्स आपको टू आवर्स मान के चलते हैं, आप दो दो घंटे में उन चैप्टर्स को कंप्लीट कर लोगे, क्योंकि वहाँ मैंने सारे इंपॉर्टेंट पोर्शन अच्छे से कवर कराए हैं तो आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो वो हमारे जो वीडियोस हैं वो मोर देन सफिशिएंट है इस केस में। रेरा हो गया, बेनामी हो गया। अब उसके बाद हम देखेंगे कंपटीशन एक्ट। कंपटीशन एक्ट से पहले आप कवर कर सकते हो गाइस, पोमला कवर कर सकते हो, क्योंकि पोमला के अंदर हमारे क्या है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, बस वो देखने हैं आपको। पोमला के अंदर सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कर देना, क्लियर। फिर इसके बाद हम कंपटीशन एक्ट पिक करेंगे। कंपटीशन एक्ट पिक हो गया आपका, उस वो हमारा एक घंटे का है, वो भी आप आराम से कवर कर लोगे। चार चैप्टर हमारे जब हाथ में आ जाएंगे आउट ऑफ सेवन, तो हमारे अपने आप कॉन्फिडेंस बूस्ट होता चला जाएगा। हमारे फोर चैप्टर्स हो गए हैं। अब उसके बाद हम कंप्लीट करेंगे सरफेसी एक्ट। सरफेसी एक्ट आपको थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेट लगता होगा। देखो गाइज मैंने ये फिफ्थ नंबर पे इसलिए बोला है, जब देखो मोर देन फिफ्टी परसेंट तो आप सिलेबस कवर कर चुके हो, आपको ये भी पता होगा कि हम ये नहीं कह सकते ये चैप्टर यहाँ इंपॉर्टेंट है या ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। हर चैप्टर अपने आप में एक इंपॉर्टेंस ही रखता है कि आपको क्या है उन चैप्टर्स में से टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट है बस वो कवर होने चाहिए आपके, ठीक है। तो सरफेसी एक्ट जो आप वीडियो को रेफर करके जो मैंने हाईलाइट कराया वो पोर्शन कवर कर दीजिए। सरफेसी एक्ट हो गया। अब बात करेंगे हमारा आईबीसी ऑफ फेमा, जिससे सब लोग डरते हैं और कोशिश करते हैं उसको छोड़ दें।
देखो आईबीसी के अंदर आपको 200 पेजेस अप्रॉक्स मिलेंगे। आप अगर लास्ट वाले पेजेस के चक्कर में पढ़ोगे ना, आपसे नहीं हो पाएगा, मैं बता रही हूँ आपको। क्या स्टार्टिंग के जो 80 पेजेस है अप्रॉक्स, जो मैंने वीडियो में काफ़ी डिटेल में पढ़ाए हैं, देखो उसमें क्या है हमारे एक आईबीसी के अंदर मैं आपको बताऊँ सेक्शन 7 8 9 10 जो कि एक एप्लीकेशन से रिलेटेड है अगेंस्ट द कॉर्पोरेट डेट। तो जो ये चारों सेक्शन है अगर आप बुक में देखोगे तो अप्रॉक्स fifteen, twelve to fifteen pages में आ रखे हैं, जबकि मैंने ये एक चार्ट बनवाया जो एक से डेढ़ पेज का है। आप बस वो चार्ट कवर कर लेना, उससे आपका ये पूरा कवर हो जाएगा। और अगर चार्ट चाहिए तो वो Telegram ग्रुप में है, वीडियो आप वहाँ से रेफर कर सकते हो और ना यूट्यूब चैनल, ठीक है। तो ये क्लियर। आप क्या है इस इस तरीके से अगर करके चलोगे ना तो आपको ये चैप्टर्स बड़े नहीं लगेंगे, और पूरे में अगर घुसना चाहोगे ना तो वो फिर अपने आप में वास्ट हो जाएगा। Same, same is in case of FEMA. FEMA में भी क्या है गाइस, फेमा में आप देखोगे फेमा हमारा काफ़ी वास्ट लगता है लोगों को और उसको स्किप भी करते हैं। आपको मैं बता दूं फेमा के अंदर अमेंडमेंट्स आई हैं, ये तो आपको क्लियर होगा। मैंने अभी अमेंडमेंट्स वीडियो डाली है, मैंने अमेंडमेंट की दो वीडियो डाली है, दो पार्ट्स में डाली है। आप अगर कुछ अमेंडमेंट करो ना करो, आप फेमा की अमेंडमेंट ज़रूर कर लेना, क्योंकि वो ओडीआई में आई है। ODI as you know FEMA के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अब गाइस बात कर लेते हैं फेमा के अंदर आपको किस तरीके से पढ़ाई। फेमा के अंदर आपको शेड्यूल्स बिल्कुल मिस नहीं करने हैं। शेड्यूल्स आप सारे पढ़ोगे और शेड्यूल अगर अभी तक नहीं पढ़े तो सारे मैंने स्टोरी के फॉर्म में आपको याद कराए हैं, आप एक बार वो देख लेना। आप याद भी नहीं कर पा रहे हो ना तो मार्क तो कर लो, लेकिन एटलीस्ट माइंड में होना चाहिए कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ है, क्योंकि नकल के लिए भी आप कल चाहिए। अगर आपको नहीं पता है ना तो आपको वहाँ पर दिक्कत आएगी, ठीक है। तो इसीलिए एक बार उनको पढ़ लेना कि क्या क्या बताया हुआ है, तो वो आपका फिर क्लियर हो जाएगा। और ज़्यादा नहीं तो आपको एटलीस्ट ढूंढने में तो टाइम खराब नहीं होगा, अगर आपको पता होगा कि ये मेरी बुक में कहाँ पर है, ठीक है। तो वो चीज़ क्लियर है। एक बार आप सारे शेड्यूल्स पढ़ कर जाओगे, और मैं बाकी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अभी आपको लास्ट में बताऊंगी कि आपको फेमा के अंदर ये चीज़ें करनी है तो आप वो वो चीज़ें कंप्लीट कर जाना, ठीक है। तो ये गाइस बात थी स्टडी मटेरियल के अंदर आपको ये सारी चीज़ें कवर करनी है। आपके पास टोटल सेवन चैप्टर है, सेवन मैंने बता दिए किस किस आप सीक्वेंस में आपको करनी चाहिए, सो that आपको एक कॉन्फिडेंस आता चला जाएगा कि मेरा इतना इतना हो गया है, और आपको आईबीसी और फेमा के अंदर सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे फोकस करना है। तो गाइस अब तक बात करी थी स्टडी मटेरियल के बारे में, अब हम बात करेंगे केस लॉज के बारे में। तो क्या हमें सारे केस लॉज करने ज़रूरी हैं? तो आंसर है बिल्कुल नहीं। आप केस लॉज की जो बुक है हमारी बुकलेट आई सी आई की, I think approx one fifty pages around है, तो आपको सारे केस लॉज के चक्कर में नहीं पढ़ना है। उन डेढ़ सौ पेजेस को ना आप रिटेन कर पाओगे ना आप पढ़ पाओगे, क्योंकि लॉज की लैंग्वेज जो हमारी केस लॉज है उसकी थोड़ी बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज है, तो उस चक्कर में आप मत पढ़िए। आपको Telegram ग्रुप में आराम से मिल जाएगी केस लॉ की समरी, आपको वो समरी देखनी है, ठीक है। आपके पास समरी फाइल्स आपको एक बार रीड करके जानी है, क्योंकि देखो केस लॉज के चक्कर में मैं सच बोलूँ ना ज़्यादा पढ़ो भी मत। केस लॉज जो है ना गाइस आपको अप्रॉक्स फोर टू सिक्स मार्क्स के देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप उस चक्कर में आप इतने पेजेस को रिटेन करोगे, टाइम लगाओगे, तो उसका कोई सेंस नहीं बनता। अल्टीमेट जो आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए ना वो सिर्फ और सिर्फ स्टडी मटेरियल पर होना चाहिए, ठीक है। स्टडी मटेरियल को अच्छे से करना है आपको। केस लॉज के बारे में बता दिया मैंने आपको, स्टडी मटेरियल के बारे में बात कर, बता दिया। अब हमारे पास जो थर्ड जो हमारे पास एग्जाम में हमें ले जाना है वो है हमारा क्या, केस स्टडी डाइजेस्ट। अब देखो गाइस, आप मेरे से पूछते हो क्या केस स्टडी डाइजेस्ट करना ज़रूरी है, तो आप खुद बताओ मैं कैसे मना कर दूं, क्योंकि ये तो एक वो वाली चीज़ हो गई ना, आप थ्योरी पढ़कर जा रहे हो लेकिन उसमें क्वेश्चन किस तरीके से बनता है वो देखना ही नहीं चाहते। तो जब तक आप केस स्टडी डाइजेस्ट में देखो काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं, सबके चक्कर में मत पड़ो। अगर आपसे नहीं हो पा रहे हैं, वैसे तो मैं बोलूँगी केस स्टडी डाइजेस्ट आप जितना प्रैक्टिस करो उतना अच्छा है, लेकिन अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो इट्स ओके। आपको क्या करना है, लास्ट के लास्ट की केस स्टडीज पिक कर लीजिए, अप्रॉक्स 15 टू 20 केस स्टडी आप कर जाइए, ठीक है। उससे क्या है, आपको थोड़ा आइडिया लगेगा कि किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, उस तरीके से हमें उन्हें आंसर करना होता है। तो केस स्टडी डाइजेस्ट के बारे में भी बता दिया। अब बात करते हैं केस स्टडी डाइजेस्ट की। देखो मेरे चैनल पर सारी वीडियोज़ नहीं है, मैंने टू ट्वेंटी केस स्टडी वीडियो डाली हुई है, आप उनसे आपको एक आइडिया देना था मुझे कि किस तरीके से सॉल्व करा जाता है, तो आप वो एक बार रेफर कर लेना। अब गाइज इसके बाद हम बात करेंगे केस स्टडी डाइजेस्ट के बाद हमारे जो हमारे एमटीपी और क्वेश्चन पेपर्स होते हैं, क्या हमें वो करने चाहिए। तो मैं इसका आंसर दूंगी आपको कि आपको अप्रॉक्स आपको दो लास्ट टू अटैम्प्ट के आप देख लीजिए, हमारे जो एम टी पीज आर टी पी तो आते नहीं है, एम टी पी और question paper last two attempt के आप देख लीजिए, क्योंकि वहाँ जो हमारे कुछ सब पार्ट्स में क्वेश्चन होते हैं ना, उसमें से आपको कुछ क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। Like in case study digest से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल, मिल जाते हैं। देखो एक पहले एक मिथ था, मिथ क्या था, एक बार ऐसा हो गया था कि पाँच आपकी तीन केस स्टडी पिक होकर आ गई थी सीधा केस स्टडी डाइजेस्ट से। तो आप ये तो मत सोचना कि आपको सारा कुछ केस स्टडी डाइजेस्ट से देखने को मिल जाएगा, ऐसा नहीं है, बट यस आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चंस वहाँ से देखने को मिल जाएंगे। अल्टीमेट जो आपकी ग्रिप होनी चाहिए वो आपकी स्टडी मटेरियल पर होनी चाहिए। क्लियर? हमने केस स्टडी डाइजेस्ट के बारे में, एम टी पीज़ के बारे में बात कर ली, क्वेश्चन पेपर्स के बारे में बात कर ली, तो अब हमारा बच क्या जाता है। देखो मैं आपको बता दूं, अभी भी हमारी दो चीज़ बच जाती है। एक नंबर वन हमारा इंडेक्स बच जाता है। इंडेक्स के लिए मैंने वैसे तो वीडियो डाली हुई है सेपरेट, फिर भी मैं इस वीडियो में आपको कवर कर दूंगी कि इंडेक्स आपका किस तरीके से होना चाहिए। इनफैक्ट इंडेक्स नहीं, इसको मैं मार्क्ड इंडेक्स बोलना चाहूँगी, क्योंकि मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया है कि किस किस तरीके से मार्किंग आपकी होनी चाहिए। मतलब आपका इंडेक्स जो है थोड़ा डिटेल होना चाहिए, detail in the sense at least ये तीन कॉलम आपके पास होने चाहिए। तो तीन कॉलम कौन कौन से, आपका सेक्शन नंबर कौन से सेक्शन नंबर से आया है, ठीक है, हेडिंग कौन सी ये सेक्शन नंबर से ये वाली हेडिंग आई है, और थर्ड हमारा कि ये हेडिंग जो है किस पेज नंबर पर है, ठीक है। तो ये तीन आपके पास ये कॉलम एटलीस्ट होने चाहिए आपके इंडेक्स में। इंडेक्स भी आपको Telegram ग्रुप में ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। तो इंडेक्स के ऊपर हम डिटेल वीडियो देखेंगे, इस तरीके से आपको अपना इंडेक्स प्रिपेयर करके जाना है, क्योंकि इंडेक्स का बहुत मेन रोल होता है, क्योंकि आपको इंडेक्स में से ही फाइंड करना होता है, स्टडी मटेरियल पे जंप करना होता है कि ये किस पेज पे है ये टॉपिक, ठीक है। तो इंडेक्स के ऊपर आपको कमांड, कमांड होनी चाहिए, और ये कमांड आपको कैसे आएगी, स्टडी डाइजेस्ट से आप जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, क्वेश्चन के लिए आंसर ढूंढने जाओगे, तो वो हम कहाँ से पिक करोगे, आप इंडेक्स में देखोगे ना कि ये वाला पॉइंट जो है, ये वाला टॉपिक जो है कौन से पेज नंबर पे है, देन आप फिर इंडेक्स उस पर स्टडी मटेरियल पे जंप करोगे। तो इस तरीके से क्या है, आपको एक कमांड आ जाएगी अपने इंडेक्स के ऊपर भी। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने ज़रूरी है। देखो आपको मैं ये नहीं कह रही स्टडी मटेरियल पूरा रट के जाना है, कोई नहीं रट के जाता, लेकिन ये भी नहीं है कि आपको पूरा ये सोचना है कि आपको वहीं पे ही आराम से पिक कर लोगे, ऐसा भी नहीं सोचना है।
आपके पास देखो कंटेंट हाईलाइट होना चाहिए जिससे आपको ढूँढने में टाइम ना लगे। दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो एटलीस्ट माइंड में होनी चाहिए थोड़ा सा कि ये किस पेज पे मिल जाएगा क्या, तो वो चीज़ें आपको देखकर जानी है, ठीक है। तो ये भी क्लियर हो गया आपका इंडेक्स का पॉइंट भी मैंने बता दिया। अब बात आती है अमेंडमेंट्स की। तो अमेंडमेंट मैंने अभी Telegram ग्रुप में शेयर कर दिए हैं, अमेंडमेंट नोट्स मैंने जो हाईलाइट कर रखे हैं वो सारे वहाँ शेयर कर दिए हैं। आपको टोटल थर्टी पेज की अमेंडमेंट है, जिसमें से हमारी अप्रॉक्स इलेवन पेज जो है वो बाकी चैप्टर्स की है और उसके बाद के सारे पेजेस जो है हमारे फेमा के, और जिसके लिए मैं बार बार बोल रही हूँ आपको फेमा के सारे अमेंडमेंट्स करके जाने हैं, ठीक है। तो अमेंडमेंट्स की भी शीट आपको प्रिंट करा के अपने साथ ले जानी है, ठीक है। तो ये हमारे सारे चीज़ चीज़ें मैंने आपको बता दी, आपको एग्जाम में क्या क्या लेके जाने हैं। फटाफट से कंक्लूड कर लेते हैं एग्जाम में क्या क्या चीज़ें लेके जाना है। फर्स्ट नंबर पे हमें क्या लेके जाना है, स्टडी मटेरियल, फिर देन हमें लेके जाना है हमारी केस लॉ की समरी फाइल्स, फिर हमारा केस स्टडी डाइजेस्ट के आपने प्रिंट निकलवाया होगा वो लेकर जाना है। फोर्थ नंबर पे आपको एम टी पी और क्वेश्चन पेपर है वो लेके जाने हैं। फिफ्थ नंबर पे आपको मैं बता दूं आपको इंडेक्स लेके जाना है, अपना मार्क्ड इंडेक्स जो है वो लेके जाना है। और सेवन नंबर पे आपको क्या लेके जाना है गाइस, अमेंडमेंट फाइल लेकर जानी है। तो ये सारी चीज़ें आपके कंटेंट हो गए कि क्या क्या आपको एग्जाम में लेकर जाना है और क्या क्या चीज़ें आपको किस तरीके से पढ़नी है, तो वो सारी चीज़ें मैंने कवर करा दी। आप में से एक दो लोग मेरे से ये भी पूछ रहे थे कि हमारा जो एक क्वेश्चन आता है वो सिर्फ हमारा एक एक्ट से उठकर आ आता है क्या, मतलब लाइक एक क्वेश्चन आया तो वो सिर्फ रेरा या बेनामी किसी एक पर्टिकुलर एक्ट से आएगा। तो मैं आपको बता दूं हमेशा क्वेश्चन जो है वो टू थ्री एक्ट का मिक्स आता है, लाइक दो दो तीन एक्ट के प्रोविजंस उसमें डाल दिए, देन एक पूरी केस स्टडी फ्रेम कर दी, तो इस तरीके से आपको मिलेंगे। तो आप ये नहीं सोच सकते हो कि मैं ये चैप्टर छोड़ देता हूँ, ऐसा नहीं, आपको सारे चैप्टर्स करने हैं, जो चैप्टर हार्ड है उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पिक कर लेना, ठीक है। तो हमारा ये क्लियर हो गया। अब मैं केस स्टडी का फॉर्मेट भी बता देती हूँ। केस स्टडी है वो हमारी ट्वेंटी फाइव मार्क्स की रहेगी, जिसमें हमारा टेन मार्क्स के एमसीक्यू पार्ट रहेगा और रिमेनिंग फिफ्टीन मार्क्स की हमारी डिस्क्रिप्टिव पार्ट रहेगा। तो टोटल हमारा पच्चीस मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से टेन मार्क्स का हमारा एमसीक्यू और फिफ्टीन मार्क्स का हमारा डिस्क्रिप्टिव पार्ट रहेगा। तो ये भी क्लियर है। अब बात करते हैं आपको हाईलाइटिंग, हाईलाइटिंग करके चलना है। लाइक कोई भी चीज़ आपको इंपॉर्टेंट लगती है उसको हाईलाइट करते जाना। अब ये मत बोलना हमें कुछ इंपॉर्टेंट ही नहीं लग रहा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। आपको इंपॉर्टेंट कैसे पता चलेगा, लाइक कोई विद इन सिक्सटी डेज है, लाइक कोई भी चीज़ है वो डेज में कंप्लीट हो रही है, तो वो डेज के नीचे आपको अंडरलाइन करना है। लाइक कोई सेक्शन नंबर है उसके नीचे आपको अंडरलाइन करना है, या फिर कोई भी पेनल्टी का क्लॉज है उसको एक बॉक्स में बंद कर सकते हो लिखकर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रेजेंटेशन अपनी रखनी है। साथ साथ मैं आपको बता दूं, आपको जितने भी पार्ट्स है ना क्वेश्चन के वो एक साथ करने हैं। गाइस ऐसा नहीं करना है कि एक क्वेश्चन का आपने पार्ट से स्टार्ट कर दिए, कुछ एक दो पार्ट यहाँ लिख दिए, तब आपको बाकी चीज़ें नहीं आ रही हैं, आपने दूसरी केस स्टडी स्टार्ट कर दी, नहीं, आप उसके लिए जगह छोड़ दीजिए, चाहे बाद में कर देना, लेकिन सारे पार्ट्स जो हैं आपको एक ही साथ करने हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है दूसरी केस स्टडी के बाद कर रहे हो, उससे थोड़ा सा एग्जामिनर कंफ्यूज होता है और अननेसरी वो इग्नोर ही करते हैं उनको, उन पार्ट्स को फिर, ठीक है। तो एक साथ आपको लिखने हैं, क्लियर है ये वाली चीज़ भी। ये थोड़े बहुत मैंने प्रेजेंटेशन से रिलेटेड आपको चीज़ें बताई है जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। गाइस अब इस वीडियो में हम कवर कर लेते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, क्योंकि अगर आपके पास टाइम कम है ना तो आपको एटलीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पता होने चाहिए, क्योंकि वो आपके स्किप नहीं होने चाहिए। किसी भी एट एनी कॉस्ट आपको वो स्किप नहीं करना है। मैं आपको फटाफट से बता देती हूँ important topics of economic law.
ठीक है, तो गाइस हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट देख लेते हैं, जो कि हमारा सबसे छोटा चैप्टर है। बेनामी, रेरा, सरफेसी, ये हमारे छोटे छोटे चैप्टर हैं, लाइक पोमला, ठीक है। तो ये हमारे छोटे छोटे चैप्टर हैं। तो बेनामी में सबसे पहले गाइस मैं आपको बता दूं, इसके अंदर जो भी ऑफेंसेस होंगी ना वो हमारी नॉन कॉग्नाइजेबल यानी बेलेबल रहेंगी, जबकि हमारी पोमला के अंदर जो ऑफेंसेस होती हैं वो हमारी कॉग्नाइजेबल एंड नॉन बेलेबल है। देखो मैं कुछ चैप्टर्स को थोड़ा थोड़ा यहाँ पे रिवाइज भी कराने की कोशिश करूंगी, ज्यादा नहीं, हल्का फुल्का, ठीक है। तो वो भी आप देखते जाना, ठीक है। तो ऑफेंसेस आपको याद रख लेनी है क्योंकि कभी कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाता है। तो इसमें जो हमारी बेनामी प्रॉपर्टी की है वो नॉन कॉग्नाइजेबल यानी बेलेबल है, जबकि हमारी पोमला में जस्ट अपोजिट होता है, यानी कॉग्नाइजेबल या फिर नॉन बेलेबल ऑफेंसेस होती हैं, ठीक है। इसके अंदर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर आपको डेफिनेशन कौन कौन सी याद करनी है। आपको गाइस बेनामी ट्रांजैक्शंस, मतलब बेनामी ट्रांजैक्शन क्या होती है उसके अंदर इंक्लूजन एक्सक्लूजन सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। तो वो वाली चीज देखनी है। बेनामी ट्रांजैक्शन की डेफिनेशन बहुत अच्छे से कर लेना, और साथ साथ बेनामीदार और बेनिफिशियल ओनर, ये तीन डेफिनेशन ऐसी हैं जिनके अंदर सबसे ज्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं। अगर आप देखोगे ना एमसीक्यू क्या है, इवन डिस्क्रिप्टिव पार्ट भी आप यहाँ से देख सकते हो। अगर कोई बेनामी ट्रांजेक्शन के ऊपर क्वेश्चन आया तो वहां आपको डिस्क्रिप्टिव पार्ट में बेनामीदार साथ साथ बेनिफिशियल ओनर की भी डेफिनेशन लिखनी रहेगी। तो इसीलिए इन तीनों डेफिनेशंस को अच्छे से देख लेना, इस पे अच्छा खासा पेपर आता है। मतलब अगर मैंने केस स्टडी डाइजेस्ट जब आपको सॉल्व करवाया था तो मैंने देखे थे ज्यादातर क्वेश्चन जो है वो इन तीन चीजों के ऊपर बने हुए हैं, ठीक है। तो इन्हें आप स्किप मत करना। फिर साथ साथ आपको पेनल्टी देख लेनी है। पेनल्टी यहाँ पर तीन दी हुई है। एक नॉर्मल पेनल्टी जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर, एक जो पेनल्टी है वो जेल और फाइन, मतलब जेल एक से सात साल तक की जेल लग सकती है, और फाइन जो है वो पच्चीस percent of F M V of property लग सकता है, ठीक है। और साथ साथ पेनल्टी फॉल्स इन्फॉर्मेशन अगर आप प्रोवाइड करते हो या फिर अगर कोई भी चीज आप कंप्लाई नहीं करते हो, फेलर टू कंप्लाई होते हो, तो उस केस में भी एक ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की पेनल्टी दी हुई थी, तो वो चीजें आपको याद रखनी है। पेनल्टी आप याद रखोगे, देखो हर एक चैप्टर की पेनल्टी याद रखनी है और याद रखने की जरूरत नहीं है, बस मार्किंग कर लेना अपने इंडेक्स में लिख, मतलब एक ग्रीन कलर से या किसी एक कलर से मैंने जो इंडेक्स में आपको बताया है कि किस तरीके से हाईलाइटिंग करनी चाहिए, ठीक है, उस तरीके से आप मार्क कर लेना कि पेनल्टी का कोई भी क्वेश्चन आया तो सिंपल आप जंप कर सको, ठीक है। स्टडी मटेरियल के उस पेज पर आप सीधे जा सकते हो इंडेक्स के थ्रू, ठीक है। तो पेनल्टी ये आपको किसी भी चैप्टर की नहीं छोड़नी है, छोड़नी मतलब लर्न तो करनी ही नहीं है, बस एक मार्किंग ध्यान रखना है, ठीक है। तो पेनल्टी हम हर चैप्टर की लेकर चलेंगे। फिर साथ साथ हम पावर टू इम्पाउंड डॉक्यूमेंट, ठीक है, तो इसमें क्या है, हमारे डॉक्यूमेंटेशन को इम्पाउंडमेंट दिया हुआ है, कितने कितने टाइम के, हाँ, कितने कितने टाइम तक के लिए हम इसको इम्पाउंड कर सकते हैं। तो ये सेक्शन 22 के अंदर कुछ लिमिट्स दी हुई हैं। जब आप स्टडी मटेरियल में देखोगे तो मैंने प्रॉपर मार्किंग कराई हुई है, तो वो बहुत ईजीली याद हो जाएगा, ठीक है। कितना भी कुछ क्यों ना लिखा हो, जो मैंने मार्किंग कराया है बस वो याद रखना है आपको, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं इसके अंदर, इसके बाद सेक्शन 27 और 28 आपको देखना है, जो कि हमारा कॉन्फिस्केशन एंड वेस्टिंग ऑफ प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, ठीक है। साथ साथ जो अगर प्रॉपर्टी कॉन्फिस्केट करी है उसका मैनेजमेंट कैसे करना है, management of confiscation of property, ये हमारा सेक्शन 28 के अंदर है, ठीक है। तो ये दोनों सेक्शन भी आपको ध्यान में रखने हैं। रेक्टिफिकेशन ऑफ ऑर्डर, रेक्टिफिकेशन ज्यादातर हर चैप्टर में ही आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर रेक्टिफिकेशन कितने टाइम के अंदर, विद इन वन ईयर करना होता है, जबकि रेरा के अंदर रेक्टिफिकेशन के लिए आपको दो साल दिए गए हैं, ठीक है। अगर कोई ऑर्डर पास करती है अथॉरिटी और उसको वो रेक्टिफाई करनी है तो एक साल के अंदर वो रेक्टिफाई कर सकती है। तो गाइस ये आपको बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर याद रखने हैं। फिर साथ साथ अपीलेट अथॉरिटी, अपीलेट अथॉरिटी भी हम किसी भी चैप्टर की नहीं छोड़ेंगे, ये हम जरूर याद रखेंगे क्योंकि मैंने आपको सिंपल याद करने के लिए ऐसे ऐसे एक एक चार्ट बना के दिए हैं। अपीलेट अथॉरिटी अगर आप स्टडी मटेरियल में देखोगे ना गाइस, तीन से चार पेजेस में कवर है। देखो सेक्शन 46 एंड 46 एंड 49 पूरा का पूरा आ, ये अपीलेट अथॉरिटी के ऊपर है। तो मैंने आपको पूरा यहाँ पे बनाया हुआ है, आपको बस ये याद रखना है कि सबसे पहले अपील में हम एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी के पास जाते हैं। अगर यहाँ से भी आप अग्रीव हो तो आप अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास जा सकते हो, और फिर अगर पर्सन यहाँ से भी अग्रीव है तो वो हाई कोर्ट के पास जा सकता है, ठीक है। टाइम बता दिया है फोर्टी फाइव डेज, सिक्सटी डेज, ठीक है। अगर, अगर लेट हो गया है तो अगर सफिशिएंट कॉज है तो उसको कॉन्डोनेशन ऑफ डिले भी मिल सकती है। फिर बात आती है डिस्पोज ऑफ, मतलब अपीलेट ट्रिब्यूनल को कितने टाइम के अंदर ये अपील डिस्पोज कर देनी है, तो within one year from the last date of month in which the appeal is filed. देखो मैं यहाँ पर टाइम ज़्यादा नहीं लगाऊंगी, ये सारे चार्ट्स मैंने आपको स्टडी मटेरियल में जब रिवाइज कराया है बहुत अच्छे से आपको समझा समझा के करा दिए हैं, तो अब हम फिर से इन सब चीज़ों में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। हाई कोर्ट में तो आपको पता ही है only on question of law में ही जा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ऑफ लॉ क्या होता है वो यहाँ पर बता दिए गए हैं, ठीक है। हम यहाँ पर ज़्यादा टाइम खराब नहीं करेंगे, आपको क्या है फटाफट से वीडियो प्ले करनी है सारे चैप्टर्स की और जस्ट उनको सुनते जाना है, तो आपके सारे कंसेप्ट ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएंगे और रिवाइज भी हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रेरा। रेरा के अंदर गाइस हम देखेंगे कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको याद रखना है प्रोमिनेंट फीचर्स। प्रोमिनेंट फीचर्स बोले तो जो हमारे स्टार्टिंग में सेवेंटी पॉइंट्स के अप्रॉक्स कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं ना, चैप्टर के स्टार्टिंग में सत्तर के आसपास कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, साठ सत्तर, ठीक है। तो वो आप में मैंने, मैंने उसमें भी आपको पूरी प्रॉपर मार्किंग कराई है, ठीक है। तो वो सब आपको अच्छे से देखने हैं, ठीक है। ज्यादातर क्वेश्चन वहां से बनेंगे, तो रेरा के क्वेश्चन को कोशिश करना स्किप मत करना, क्योंकि जो हमारे प्रोमिनेंट फीचर्स है वहां से आपको देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं डेफिनेशन की। तो डेफिनेशन में एक आप एडवर्टीजमेंट की डेफिनेशन देख लेना, अलॉटी की डेफिनेशन देख लेना, अपार्टमेंट की डेफिनेशन देख लेना, साथ साथ एक कारपेट एरिया की डेफिनेशन, ये तो भाई जरूर देख लेना क्योंकि कारपेट एरिया के ऊपर क्वेश्चन अच्छे खासे बने हुए हैं, ठीक है। गैराज की डेफिनेशन देख लेना, इमूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन देख लेना, रियल एस्टेट एजेंट की डेफिनेशन देख लेना। देखो ये लगेगा कि मैंने बहुत सारी चीजें बता दी हैं, लेकिन इसमें मैंने प्रॉपर मार्किंग कराई हुई है, बस वो वो वर्ड्स आपको, वो चीजें आपको देखनी है, तो पूरी डेफिनेशन में ब्रॉड में नहीं जाना है, बस उतना उतना देख लेना, ठीक है। फिर हम ग्रांट और रिजेक्शन ऑफ रजिस्ट्रेशन, मतलब अगर आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हो तो कितने टाइम के अंदर उसको ग्रांट और रिजेक्शन करना होता है अथॉरिटी को। अथॉरिटी जो है विद इन थर्टी डेज के अंदर या तो उसे ग्रांट कर देगी आपको रजिस्ट्रेशन या फिर रिजेक्शन कर देगी। तो आपको ये डेज याद रख लेना है। यहाँ पर हम टोटल डेज देखेंगे, जैसे ट्रांसफर ऑफ टाइटल के केस में टाइटल कितने टाइम के अंदर ट्रांसफर कर देना है, तो एज पर लोकल लॉज करोगे, ठीक है। अगर लोकल लॉज में कुछ मेंशन नहीं है तो थ्री मंथ्स के अंदर टाइटल ट्रांसफर हो जाना चाहिए। देन देखेंगे रेक्टिफिकेशन ऑफ ऑर्डर, ऊपर आपने देखा था वन ईयर, यहाँ पर रेरा के अंदर रहेगा टू ईयर। टू ईयर के अंदर अथॉरिटी अपना ऑर्डर को रेक्टिफाई कर सकती है, ठीक है। नाउ हम देखेंगे ये हमारा अपील, अपील का पूरा प्रोसेसर है। अपील में सबसे पहले रेरा रेरा के अथॉरिटी जो एडजुडिकेटिंग ऑफिसर्स जो होते हैं वहाँ पर जाते हैं। देन उसके पास उससे भी अगर अग्रीव हो तब हम अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास जाएँगे। अगर उससे भी आप अग्रीव हैं तो देन आप हाई कोर्ट के पास जाएँगे, ठीक है। सिक्सटी सिक्सटी डेज है। ऊपर हमने कितने डेज देखे थे, जो हमारा बेना, ये हमारा था, इसमें देखे थे हमने फोर्टी फाइव और सिक्सटी डेज, और यहाँ पर क्या है टोटल सिक्सटी सिक्सटी डेज है। वहाँ क्या है सफिशिएंट कॉज होता है तो ही एक्सटेंशन मिल सकता है, और यहाँ क्या है वहाँ कोई डेज डिसाइड नहीं थे, यहाँ क्या है फर्दर सिक्सटी डेज का मतलब मैक्सिमम आपको एक्सटेंशन सिक्सटी डेज तक का ही मिल सकता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। No appeal against the order by appellate authority if order is made with the consent of parties, ठीक है। तो गाइज मैं इन सब चीजों में टाइम खराब नहीं करूंगी, ये सब मैंने आपको पूरा समझा दिया है, तो ये अपील प्रोसेसर भी आपको एग्जाम में करके जाना है, ठीक है। जस्ट यही सेम चार्ट मैंने आपको वहां पेस्ट कराया, ये सेम चार्ट मैंने आपको बनाया बनवाया है जो हमने स्टडी मटेरियल से पढ़े थे, ठीक है। तो वहाँ आपको सब चीज मिल जाएंगी, एग्जाम में भी जस्ट आपको वो गो थ्रू करना है, ठीक है। और कोशिश करना अगर इसे आप इंडेक्स में बना चको, बना सको ना तो बेस्ट है, इंडेक्स में बना लो इससे, ठीक है। तो वहां पर आपको पेज भी टर्न करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Now come on the SARFAESI act. SARFAESI act में गाइज हम देखेंगे क्या चीज हमको याद करके जानी है एग्जाम में। देखो यहाँ सरफेसी एक्ट जब मैंने पढ़ाया था ना, एक प्यारा सा एग्जाम्पल बनवाया था, ठीक है। एक एग्जाम्पल के थ्रू मैंने इस एक्ट को आपको समझाने की कोशिश करी थी, तो वो एग्जाम्पल जो है स्टार्टिंग ऑफ वीडियो में है, ठीक है, तो उसे आप जरूर देखकर जाएंगे, ठीक है। एक ये आपको याद रखना है, साथ साथ आपको डेफिनेशन ये याद क्या रखना है, इससे आपको चैप्टर समझने में ईजी रहेगा, इसीलिए बोल रही हूँ, ठीक है। एक बार ये देख लेना। Now come on the definition. Definition में आप ए आर सी यानी असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, इसकी डेफिनेशन देख लेना। देन फाइनेंशियल असेट की डेफिनेशन देख लेना। देन सिक्योर्ड क्रेडिटर, ये तीन डेफिनेशन आप जरूर देख लेना। फिर now come on the section three and four, ये आपको जरूर देख के जाना है। थ्री में आपको एआरसी रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड कुछ प्रोविजंस दिए हुए हैं, प्रॉपर अच्छे से मैंने मार्किंग कराई है एआरसी रजिस्ट्रेशन की भी और कैंसिलेशन ऑफ सर्टिफिकेट की भी। या, मतलब यहाँ तो आपको क्या रजिस्ट्रेशन मिलेगा और यहाँ क्या कैंसिलेशन अगर होगा तो क्या प्रोसीजर रहेगा, मतलब सब कुछ डिटेल में है, तो वो आपको देख लेना है। Now come on the section nine, ten, eleven, ये चीज़ आपको जरूर देखनी है। नाइन टेन तो आप कर लोगे, जो आपको मैंने मार्किंग कराई है वो कर लेना, लेकिन इलेवन ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, बहुत इलेवन जो है बहुत छोटू सा सेक्शन है। इसमें हमने देखा रिजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट, अगर कोई डिस्प्यूट हुआ है तो उसको रिजोल्यूशन जो है वो कैसे किया जाएगा, तो ये आर्बिट्रेशन एंड कॉन्सिलेशन एक्ट के थ्रू रिजोल्यूशन किए जाएंगे, ठीक है। याद रखना सरफेसी एक्ट के अंदर अगर कोई डिस्प्यूट हुआ है तो वो डिस्प्यूट कैसे रिजॉल्व होगा, A and C arbitration and conciliation के थ्रू होगा। Now come on the next point, अब हम देखेंगे failure to pay dues by borrower. अगर बोरोवर फेल हो जाता है अपने ड्यूज को तो उस केस में क्या होगा, ये प्रॉपर एक सेक्शन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये इसमें क्या पॉजेशन कर लेंगे या फिर टेक ओवर कर लेंगे पूरे मैनेजमेंट का, या तो पॉजेशन होगा किसी फाइनेंशियल असेट वगैरह का, या फिर टेक ओवर कर लेंगे ऑफ द मैनेजमेंट, जो भी उसका मैनेजमेंट है। अभी तक तो देखो गिरवी रखने की बात हो रही थी इस चैप्टर के अंदर, अब क्या है पॉजेशन और टेक ओवर स्टार्ट हो जाएंगे। अगर बोरोवर जो है अपने ड्यूज नहीं दे पाता है तो वहाँ पॉजेशन और टेक ओवर स्टार्ट हो जाएंगे, तो ये आपको थोड़ा सा देख लेना है। नाउ फिर इसके बाद हम देखेंगे joint lenders of financial asset, ठीक है, एक कंसोर्टियम बनता है, ठीक है, तो उसके ऊपर एक क्वेश्चन भी बने हैं कि स्टडी डाइजेस्ट में, तो वो आप जरूर देख लेना, joint lenders of financial asset.
से related provision. Now section now section 15, section 15 के अंदर हमारा manner and effect of take over of management से रिलेटेड प्रोविजंस है, तो गाइस ये भी आपको देखने हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हम सेक्शन 20 और 21 ये दोनों ही एक साथ पढ़ लोगे, सेंट्रल रजिस्ट्री और सेंट्रल रजिस्ट्रार, ठीक है। बहुत छोटा सा सेक्शन है, ये आराम से कवर हो जाएगा, सेंट्रल रजिस्ट्री और सेंट्रल रजिस्ट्रार। देखो मैं सब चीज़ नहीं छुड़वा सकती आपको, हो सकता है आपको लगे कि मैं काफ़ी सारे पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, लेकिन जब आप इन्हें पढ़ोगे ना आपको कुछ भी हार्ड नहीं लगेगा। मैंने हर एक चीज़ को, हर एक सेक्शन को ना उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है बस वो अंडरलाइन कराई है, वो आपको अच्छे से देख के जानी है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे अब ये बोल दूँ, दो चार सेक्शन बता दूँ बस ये करके जाओ, वो भी तो कोई सेंस नहीं बनता ना, ठीक है। तो कुछ सेक्शन जो हैं इंपॉर्टेंट वो आपको देखकर ही जाने हैं। 20 और 21 देखोगे बिल्कुल छोटे से हैं, उसमें भी मैंने सेलेक्टिव बताया है क्या क्या चीज़ें देखनी है आपको, वो करके जाना। नाउ सेक्शन 25 और 27, 29, 38, ठीक है। 27, 29, 38 पूरा पेनल्टी से रिलेटेड है, ठीक है। पेनल्टी वाले का मैंने आपको बता दिया, इंडेक्स में मार्किंग रखना, ठीक है, तो ईजी रहेगा। फिर सेक्शन 25 ये भी देख लेना है। सेक्शन 31 जो है वो provision of act not apply in certain cases, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ, यहाँ पे क्या है, कुछ केसेस में एक्ट के प्रोविजन अप्लाई नहीं होंगे, वो क्या केसेस है वहाँ वो बताए गए हैं, तो वो आपको सेक्शन 31 भी देखना है। नाउ अपील प्रोविजंस, ठीक है, ये अपील में वही सेम है, पर्सन जो अग्रीव है वो पहले डीआरटी के पास जाएगा, अगर वहां से भी अग्रीव है तो DRAT dispute resolution appellate tribunal के पास जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या टाइम है, 45 डेज और 30 डेज, ठीक है, टाइम दिया हुआ है, इतने इतने टाइम के अंदर ये अपील में जा सकता है। अब डिस्पोज ऑफ की बात करें तो डीआरटी के पास जो अपील गई है वो 60 डेज के अंदर डिस्पोज ऑफ हो जानी चाहिए, मैक्सिमम एक्सटेंशन 4 मंथ्स तक का और हो सकता है। गाइस यहाँ पर ना एक फीस का प्रोविजन है, ठीक है। जब आप डीआरएटी के पास जाते हो ना आपको एक, एक अमाउंट ऑफ फीस देना पड़ता है, ठीक है, तो वो फीस भी आप एक बार देख लेना, सेक्शन 18 में बताई गई है। Now come on the competition act, ठीक है। कंपटीशन एक्ट के अंदर अगर मैं इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो यहाँ पर क्या है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ ऐसा नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ क्या है, आपको फोकस करने हैं मेन चीज़ों पर जो मैंने अंडरलाइन कराई हुई है। इस एक्ट के अंदर मैं ये नहीं कह सकती ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर बार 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 क्वेश्चन बनते हैं। हाँ, कुछ पॉइंट्स मैंने सेलेक्ट करे हैं कि किस किस चीज़ पे बनते हैं वो तो हम बताएंगे ही, लेकिन मेनली आपको क्या है एट, एट द एंड जो अंडरलाइनिंग चीज़ें हैं वो आपको एक बार रीड करके जानी है। डेफिनेशन की अगर बात करें तो गुड्स की डेफिनेशन और कार्टेल की डेफिनेशन जरूर देख लेना। फिर इसके बाद हम 9 से ये चार सेक्शंस देखेंगे। 3 जो है वो एंटी कॉम्पिटेटिव एग्रीमेंट का है, 4 जो है अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन का है। गाइस एक चीज मैं आपको बता दूं, जो अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन है इस पे हमारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो आपको क्वेश्चन में आएगा कि ये पर्सन जो है वो डोमिनेंट पोजीशन पर है, तो आप उसको देखकर वॉइड मत कराना, ठीक है, वॉइड मत कर आना, मैं बार बार बता रही हूँ, डोमिनेंट पोजीशन पर होना गलत नहीं है, ये क्लियर आपको वहां पे लिखना है। जब सॉल्यूशन लिखोगे ना तो वहां लिखना है डोमिनेंट पोजीशन पर होना गलत नहीं है, लेकिन डोमिनेंट पोजीशन को अगर आप अब्यूज कर रहे हैं तो वो गलत है, तो उस केस में हमारे जो एग्रीमेंट है वो वॉइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर सेक्शन 5 के अंदर हमारे कॉम्बिनेशन की बात करी है, कुछ लिमिट्स भी बताई, बताई हुई हैं, वो आपको थोड़ी याद रखनी है, ठीक है। बस इस स्टडी मटेरियल से गो थ्रू करके देख लेना एग्जाम में।
फिर now come on the section six, six में क्या है हमारा नोटिस टू सीसीआई और इफेक्टिव डेट ऑफ कॉम्बिनेशन बताई गई है, ठीक है। पर्सन को जो सीसीआई को नोटिस दे देना है वो सेवन डेज के अंदर दे देना है, ठीक है। और इफेक्टिव डेट ऑफ कॉम्बिनेशन क्या होती है, दो सौ दस दिन जिस दिन कंप्लीट हो रहे हैं या फिर ऑर्डर पास जो हो रहा है, इनमें से जो भी चीज़ पहले हो जाती है वही हमारी इफेक्टिव डेट ऑफ कॉम्बिनेशन मानी जाती है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा याद रखना है। इसके अंदर पेनल्टीज जो है वो हम देखेंगे, क्योंकि हर एक चैप्टर के हमें पेनल्टीज और अपीलेट अथॉरिटी जो है, अपील प्रोसेसर जो है वो हमें याद रखना है। फिर एट द एंड आपको जो अंडरलाइन और मार्किंग पॉइंट्स है वो आपको जस्ट गो थ्रू कर लेना है। जो मैंने स्टडी मटेरियल में जब पढ़ाते टाइम बोला है ना कि ये ज़रूर देख लेना, ये एक बार देख लेना, वो वाली चीज़ें आपको कर लेनी है। देखो अगर आप सोच रहे हो कि हम स्टडी मटेरियल को सिर्फ ऐसे ही करके चले जाएँ तो वो पॉसिबल नहीं है। देखो हमारे पास प्रॉपर अंडरलाइनिंग नोटिंग होनी ज़रूरी है। मैंने कई बार आपको पढ़ाते टाइम भी बोली है, प्लेन स्टडी मटेरियल मत लेके चले जाना, एग्जाम में ढूंढने में दिक्कत होती है, ठीक है। और इस, इस paper 6d से रिलेटेड तो यार मैं इतनी सारी वीडियो दे चुकी हूँ कि इंडेक्स कैसे होना चाहिए, ठीक है, वो भी आप क्या है स्टडी हमारे Telegram ग्रुप में काफ़ी सारे इंडेक्स पड़े हुए हैं। स्टडी मटेरियल का इंडेक्स उठाकर आपको अपनी देखनी है, ये नोटिंग्स जो है वो कर लेनी है, ठीक है। तो इंडेक्स के ऊपर वीडियो बना चुकी हूँ। साथ साथ एग्जाम से पहले कैसे पढ़ना है, एग्जाम टाइम में कैसे प्रिपरेशन करना है, ये वाली चीज़ तो अभी जो मैंने अभी आज ही जो वीडियो डाली है ना वन पॉइंट फाइव डे स्ट्रेटेजी, वो देख लोगे ना, उससे भी काफ़ी आइडिया लग जाएगा। उसमें मैंने क्लियर बताया हुआ है प्रिपरेशन कैसे करनी है, ठीक है, और साथ साथ एग्जाम में प्रेजेंटेशन कैसे करनी है, साथ साथ एग्जाम में कौन सी चीज़ याद रखनी है जिससे थोड़े से मार्क्स को हम सिक्योर करके चल सके, सब कुछ बताया हुआ, वो एक बार देख लेना। अब बात कर लेते हैं अपील की, ठीक है। अपील का यहाँ पे क्या प्रोसीजर रहेगा, सीसीआई के पास पहले अपील जाती है, अगर आप उससे भी अग्री हो, सीसीआई मतलब क्या था यहाँ पे, competition commission of India, okay. अगर यहाँ से भी अगर आप अग्री हैं तो फिर आप एनसीएलएटी के पास जा सकते हैं, अगर इससे भी अग्री हैं देन सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, ठीक है। अपील का मैं आपको बता दूं, ये जो पहली अपील है एनसीएलएटी के पास जाने की वो सिक्सटी डेज और यहाँ पर भी सिक्सटी डेज। आपको याद हो तो हमने ऊपर एक जगह और सिक्सटी सिक्सटी डेज वाला देखा था जो कि हमारा रेरा के अंदर था, रेरा के अंदर था ना, हाँ रेरा के अंदर था सिक्सटी सिक्सटी डेज, ठीक है। थोड़ा इस, ऐसे रिलेट करके चलोगे ना, अगर स्टडी मटेरियल खोलने के लिए भी टाइम नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, तो आराम से कर सकोगे। रेरा और कॉम्पिटिशन एक्ट के अंदर हमारे सेम टाइम लिमिट है, ओके। तो ये था हमारा कंपटीशन एक्ट की बात। अब इसके बाद हमारे जो बचे कुछ चैप्टर हैं, जो हमारा आईबीसी है, जो हमारा फेमा है, जो हमारा पॉमला है, उसके अंदर मैं और आपको important topics बता देती हूँ।
जो कि हमारा पॉमला है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट, काफी छोटा सा चैप्टर है, इसको आराम से कवर कर सकते हो और इजी भी है। एक क्वेश्चन आप देखोगे ना पॉमला के अंदर रिपीटेटिव आते हैं, यानी जो आपके क्वेश्चन बैंक में ना सीधा सीधा वही क्वेश्चन बनकर आते हैं, ठीक है। लॉ में तो आप वैसे भी देखोगे ना न्यू क्वेश्चन फ्रेम ही कम होते हैं, तो इसलिए प्रैक्टिस करिए क्वेश्चन बैंक को, रिविजन को जल्दी से जल्दी खत्म करने के बाद क्वेश्चन बैंक पर फोकस करिए, राइट, ठीक है। तो पॉमला में देख लीजिए, सबसे पहले डेफिनेशन पार्ट में, ज्यादा डेफिनेशन में दिमाग मारने की जरूरत नहीं है, बस यहाँ पर देख लेना मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन जो कि हमारी सेक्शन थ्री, सेक्शन थ्री आपको यहाँ दो सेक्शन लर्न करने, मैं आपको पहले बता दूं, सेक्शन थ्री
नंबर, सेक्शन नंबर याद करने के लिए बोल रही हूँ मैं, ये नहीं कहती लॉ में सारे सेक्शन लर्न करो, लेकिन जहाँ क्वेश्चन ज्यादा बनते हैं तो आप उसको लर्न कर लो ना, क्योंकि थोड़े बहुत सेक्शन भी आप अगर एग्जाम में कोट करोगे तो, तो उससे इंप्रेशन अच्छा बनता है, राइट। ठीक है, तो सेक्शन 3 आपको याद रखना है, एक सेक्शन 4 याद रखना है, ठीक है। मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन बिल्कुल अच्छे से रट लेना, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग में कोई भी क्वेश्चन पूछा हो उसमें हर एक में आंसर में मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन जरूर लिखी होती है। तो आप क्या लिखोगे, as per section 3 of the POMLA act money laundering की पूरी डेफिनेशन लिख दोगे। नेक्स्ट डेफिनेशन आपको याद रखनी है प्रोसीड्स ऑफ क्राइम, फिर पेमेंट सिस्टम और फिर शेड्यूल ऑफेंसेस। शेड्यूल ऑफेंसेस भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये भी अच्छे से देखना है। फिर इसके बाद आ जाइए 3 stages of the money laundering. 3 stages of money laundering में क्या था, इंटीग्रेशन, प्लेसमेंट, लेयरिंग, तो यही सब चीज थी, ठीक है। तो वो तीनों पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है। फिर सेक्शन 4 पनिशमेंट, बहुत छोटा सा सेक्शन है, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। फिर है प्रोविजन, फिर है इसके बाद प्रोविजनल अटैचमेंट। प्रोविजनल अटैचमेंट का पॉइंट आपको याद रखना है, मैक्सिमम 180 डेज के लिए आप प्रोविजनल अटैच कर सकते हो, ठीक है, वो याद रखोगे। सेक्शन 11 ए और 12 जो कि हमारा बेसिकली रिपोर्टिंग एंटिटी से रिलेटेड है, 11 ए अभी न्यू इंसर्ट हुआ है, तो आप ये दोनों सेक्शन अच्छे से करोगे, राइट। फिर इसके बाद आ जाइए अपीलेट अथॉरिटी। अपील के बारे में तो आपको पता होगा, मैंने सारे चैप्टर्स के अपील जो है वो दो दो तीन तीन पेजेस के अंदर कवर है, वो मैंने छोटे से एक चार्ट सा बना के आपको कवर कराया है, ठीक है। तो अपील प्रोविजन आप वहां से रेफर कर लेना। फिर इसके बाद आ जाइए फिर इसके बाद आ जाइए स्पेशल कोर्ट जो कि हमारा सेक्शन 45 है, राइट, ये करना है आपको जरूरी। और ये इसमें क्या है, ये हमारे कई चैप्टर में भी देखने को मिल जाता है, तो इसको आप जरूर कर लेना, राइट। डिसीजन बाय मेजोरिटी आपको देखना है सेक्शन 38। फिर है हमारा vesting of property with the central government जो कि हमारा सेक्शन 9, ठीक है। तो फॉर्मूला के अंदर आपको ये जरूर करने हैं, ज्यादा हार्ड नहीं है, बहुत छोटे छोटे सेक्शन है, आप आराम से कर लोगे। फिर इसके बाद आ जाइए चैप्टर आईबीसी। इसमें मेनली सबसे पहले हमारा जो आता है वो आता है सीआईआरपी और पीपीआईआरपी, ठीक है। सीआईआरपी का आपको पता ही होगा, मैंने एक छोटे से चार्ट से पूरा कवर कराया है, वो आपको एक बार दिखा देती हूँ। यस, ये है हमारा चार्ट, ठीक है। तो सीआईआरपी यहाँ पर पूरी प्रोसेस इसमें मैंने कवर करा रखी है, इसमें पूरा आपका यहाँ तक में सीआईआरपी कवर हो जाएगा, राइट, ठीक है। तो सीआईआरपी का आपको ये चार्ट देख लेना है। इसमें सीआईआरपी के जो हमारे स्टडी मटेरियल में खूब 15-20 पेजेस में जो दिया है ना, वो मैंने सारा यहाँ पर जहां से जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो पूरा मैंने यहाँ पर कवर करा लिया, आपका आराम से हो जाएगा। और इसको कवर करने से पता है फायदा क्या है, पीपीआईआरपी जो आप कवर करोगे ना उसका मोस्ट ऑफ द पार्ट यहाँ सीआईआरपी जैसा सेम है, ठीक है। तो एक बार ये चार्ट जो है इसका प्रिंट निकलवा के अपना वॉल पे चिपका लेना, उसको लर्न कर लेना, आपको काफी हेल्प मिल जाएगी। अगर आपके पास नहीं है तो मैं फिर से बता देती हूँ, Telegram ग्रुप में मैंने सारे नोट्स डाले हुए हैं, तो आप वहां से ले सकते हो, राइट, ठीक है। तो अब आ जाइए नेक्स्ट, अब आ जाइए पीपीआईआरपी। पीपीआईआरपी मैंने बता दिया सारा कुछ सीआईआरपी जैसा ही है, कुछ जो चेंजेस हैं वो मैंने हाईलाइट करे हुए हैं, तो वो नोट्स में आप साथ ही साथ देख सकते हैं, ठीक है। फिर हमारा लिक्विडेशन प्रोसेस आपको इसमें याद रखना है, इसका मेनली प्रायोरिटी के ऑर्डर, मतलब लिक्विडेशन के टाइम पे किस किस तरीके से प्रायोरिटी में पेमेंट करना है वो चीजें जरूर दिमाग में रख लेना। फिर सीओसी के अंदर आप कंपोजिशन, जो आईसीआई ने एक चार्ट सा बनाया है ना कंपोजिशन का, तो वो देख लेना आप। सी आई सीओसी में मेनली कंपोजिशन पे क्वेश्चन बनता है, तो वो आप देख लेना। फिर फास्ट ट्रैक प्रोसेस बहुत छोटा सेक्शन है, छोटा सा क्या है देखो, नॉर्मल जो हमारी प्रोसेस होती है ना इंसॉल्वेंसी प्रोसेस, ठीक है, उसमें हमारा कितना टाइम लगता है, उसमें हमारा टाइम लगता है 180 डेज और एक्सटेंशन कर सकते हैं बाय 90 डेज। और फास्ट ट्रैक प्रोसेस जस्ट आधा होता है, इसका हाफ कर दो, यानी कि नॉर्मल में अगर आपका 180 डेज लगता है तो फास्ट ट्रैक प्रोसेस में आपका 90 डेज लगता है, और नॉर्मल में अगर एक्सटेंशन आप बाय 90 डेज से कर सकते हो तो फास्ट ट्रैक में आप मैक्सिमम एक्सटेंशन बाय 45 डेज से कर सकते हो, जस्ट हाफ कर देना है, बस यही है फास्ट ट्रैक प्रोसेस के अंदर, ठीक है। छोटा सेक्शन है, छोड़ना नहीं है। इसके बाद आ जाइए मॉरेटोरियम पीरियड में। मॉरेटोरियम पीरियड के अंदर मेनली क्या बताया कि कौन कौन से एक्ट हमारे प्रोहिबिटेड है, मतलब क्या क्या एक्ट आप नहीं कर सकते मॉरेटोरियम पीरियड के दौरान। जो हमारा काम एनवायरनमेंट इंपोज हो जाता है ना, उसमें क्या क्या एक्ट नहीं कर सकते, ये आपको देखना है। फिर आ जाइए सेक्शन 11 जो कि बात करेगा person not entitled to make application to initiate CIRP, कौन कौन एंटाइटल नहीं है। और एक दूसरा सेक्शन जो है वो person not eligible to be a resolution applicant, कौन कौन रिजोल्यूशन एप्लीकेंट नहीं बन सकता। और एक ये चीज eligible, eligibility to be a resolution professional, resolution professional बनने के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी चाहिए, ठीक है। सेम कुछ कुछ वैसे ही एलिजिबिलिटी है जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की होती है, ठीक है। तो वही कुछ है, आप यहाँ पर इसको भी लर्न कर लोगे, ठीक है। तो देखो आईबीसी काफी बड़ा चैप्टर है, लेकिन हम जब कुछ सेलेक्टिव चीजें पढ़ते हैं ना और हमारा क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस में होता है तो हमें कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाता है, ठीक है। तो आईबीसी के अंदर आपको ये ये चीजें कवर कर लेना। बाद फेमा पर, जिससे सब लोग बहुत प्यार करते हैं। अरे कुछ भी हार्ड नहीं है इसमें, बस आप ज़्यादा डेप्थ में जाने की कोशिश मत करो। देखो चैप्टर बहुत वास्ट है, ज़्यादा डेप्थ में जाओगे तो चैप्टर बुरा लगना लगेगा, ठीक है। बस ऊपर ऊपर से जो जो चैप्टर जो जो टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है बस उनको कवर कर लो। अगर आपका लक अच्छा हुआ तो वहां से कुछ ना कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आप वैसे भी कौन सा हंड्रेड में से हंड्रेड लाने वाले हो, लाने वाले हो क्या? बहुत अच्छी बात है अगर लाने वाले हो तो, ठीक है। लेकिन आपको अभी जितना चीज़ें कवर कर सकते हो उन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए, ठीक है। तो फेमा के अंदर मैं बता देती हूँ क्या क्या पार्ट्स आपको कवर करने हैं। डेफिनेशन पार्ट में आपको किस किस की डेफिनेशन देखनी है, बस तीन डेफिनेशन पर मेन फोकस रखना। PRI, person resident in India, current account transactions, capital account transaction, ठीक है। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शंस और कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन, ये तीन डेफिनेशन जो है आपको याद रखनी है। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर हमारे शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, शेड्यूल 3, ये तीन शेड्यूल दिए हुए हैं, वो आपको अच्छे से देखने हैं। और कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर हमारे शेड्यूल 1, शेड्यूल 2 और प्रोहिबिटेड ट्रांजैक्शन जो चिट फंड वगैरह की दिए हुए हैं, ठीक है, तो वो सब आपको दिमाग में रखने हैं। यहाँ मैंने करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन और कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन को लर्न करने के लिए, ये शेड्यूल को लर्न करने के लिए मैंने बहुत सिंपल तरीका बताया था। हर एक शेड्यूल में स्टोरी बनाकर बताई थी आपको, मैं एक बार दिखा देती हूँ। ये तो है हमारा फेमा का अपील प्रोविजंस, ठीक है। तो पूरी की पूरी जितनी भी अपील दिए हुए थे चार पांच पेजों के अंदर, मैंने एक छोटे से बॉक्स के अंदर पूरा कवर कर दिया, ये आपको जरूर देखना है, ठीक है। और ये शेड्यूल 1 के बारे में मैंने पूरी स्टोरी बनाकर आपको बताई थी कि कैसे कैसे लर्न करना है। शेड्यूल 1 हो गया, शेड्यूल 2 के बारे में ये वाली स्टोरी बनाई थी कि पूरी की पूरी कैसे ये सारे पॉइंट्स नौ के नौ आपको कवर हो जाएंगे, ठीक है। और एक हमारा ये था हमारा शेड्यूल 3। शेड्यूल 3 के अंदर ये बॉक्सेस जो हैं ये आपको परसेंटेज याद रखनी है, ठीक है। आपको सिंपल एक क्वेश्चन आ सकता है, उसमें ये लगाकर देखोगे, अगर इससे ज्यादा होता है तो आपको फिर पता है कि आपको प्रायर अप्रूवल ऑफ आरबीआई लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीजें आपको दिमाग में रखनी है शेड्यूल 1 2 3 के अंदर, ठीक है। तो स्टोरी से I hope आपको अभी तक रिटेन होंगी, इसीलिए मैं स्टोरी बनाती हूँ कि आपको थोड़ी चीजें लॉन्ग टर्म के लिए रिटेन हो जाए, एटलीस्ट जो इंपॉर्टेंट है वो तो रिटेन हो ही जाए, ठीक है।
तो हमारा ये कवर हो चुका है। अब इसके बाद आ जाइए सेक्शन सेवन जो कि एक्सपोर्ट से रिलेटेड है, वो आपको एक्सपोर्ट पॉइंट्स याद रखने हैं और टाइम लिमिट जो है इसके अंदर वो भी याद रखनी है। इंपोर्ट में हमारी मेनली टाइम लिमिट्स आपको याद रखनी है। पेनल्टी इसमें काफी सारी दी हुई है, paper 6d के स्टूडेंट हो तो बुक रहेगी, पेनल्टी का पूरा एक साथ दिया हुआ है, वहां से रेफर कर लोगे। लेकिन अगर आप इसमें हो paper 4 में तो मैं ये तो नहीं बोलूंगी सारी पेनल्टीज पे फोकस करो, क्योंकि अब पेनल्टीज बहुत ज्यादा है लॉ के अंदर, तो आप मेनली सेक्शन 13 को कवर कर लेना, ठीक है, यहाँ पर। फिर इसके बाद क्या है, अपील प्रोविजंस मैंने अभी आपको बताया था, एक छोटे से बॉक्स में मैंने कवर कराया, वो वाला देख लेना। ओडीआई और ईसीबी, ठीक है, ये काफी बड़ा है आई नो, लेकिन मैंने यहाँ पर कहा है पढ़ाते टाइम भी हाईलाइटिंग कराई है, जो जो चीज इंपॉर्टेंट है वो कर लेना, ठीक है। और बाकी दूसरी चीज अगर वो भी आपको ज्यादा लग रही है तो इसके अंदर मैं बता देती हूँ, ओडीआई और ईसीबी के अंदर आपको मेनली क्या रखना है। ईसीबी के अंदर जो हमारा स्टडी मैट में जो हमारा इसमें बना हुआ है ना, बॉक्स के अंदर इंडेक्स फॉर्म में जो बना हुआ है, ठीक है, तो वो आपको याद रखने है जो हमारे बॉक्स में दी हुई है सारी चीजें। और दूसरी बात ओडीआई और ईसीबी में आप याद रखोगे जो परसेंटेज है, टाइम लिमिट है, ठीक है, और जो हमारे अमाउंट में रुपीज में डॉलर जहां जहां आ रहे हैं ना, वो चीजें आप दिमाग में फोकस रख लेना बस, ठीक है। और ये ऑटोमेटिक रूट और अप्रूवल रूट वाला पॉइंट है, ठीक है, वो सब चीजें थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। ओडीआई ईसीबी में इंपॉर्टेंट सेलेक्टिव करो, क्वेश्चन बैंक है उसमें क्वेश्चन है तो उस पर प्रैक्टिस करो। फेमा में एक बात बोलूं, अगर आप क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस कर जा रहे हो ना तो आपको वहां से कोई ना कोई क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। फेमा में क्वेश्चन बैंक से ही हमेशा क्वेश्चन रिपीट, फेमा में क्वेश्चन बैंक से ही क्वेश्चन रिपीट होते देखे हैं, ठीक है, अभी तक। आपको इसके बाद याद रखना है period for surrender of the realise, realisation, realise foreign exchange, मतलब जो भी हमने फॉरेन एक्सचेंज रियलाइज करा है कितने टाइम के अंदर सरेंडर करना है। फिर इसके बाद एग्जेम्पशन फ्रॉम रियलाइजेशन और रिपैट्रिएशन किसको नहीं करने की जरूरत, limit for possession of foreign currency, like इसमें याद है कॉइन के अंदर, कॉइन के ऊपर कोई लिमिट नहीं थी तो क्या वो ऐसा कुछ पॉइंट था ना, तो वो लिमिट आपको याद रखनी है, ठीक है। तो कुल मिलाकर फेमा के अंदर आपको ये पॉइंट्स याद रखने हैं।
गाइस मैंने कोशिश करी है इसके अंदर मैं सारी चीज़ कवर कर सकूं। बाकी अगर आपका कोई और क्वेश्चन है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप इस तरीके से पढ़िए, आई कैन अश्योर यू आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। और अब आपके एग्जाम आने भी वाले हैं तो आप फटाफट से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, thank you.